प्रधानमंत्री narendra modi तीसरी बार पद और गोपनीयता की शपथ लेंगे और उनका शपथ ग्रहण समारोह आज है। हालांकि 3.0 सरकार के शपथ ग्रहण से पहले टीएमसी प्रमुख mamata banerjee ने एक बड़ा दावा कर दिया है। mamata banerjee ने कहा है कि ये सरकार ज्यादा दिन तक नहीं चलेगी। mamata banerjee ने ये भी दावा कर दिया है कि कुछ ही दिनों में कई बीजेपी के नेता पार्टी छोड़ सकते हैं। कई बीजेपी के नेता बहुत परेशान और नाखुश हैं। ये सरकार अधिक दिन तक ये सरकार अधिक दिन तक चल नहीं सकेगी। narendra modi के शपथ समारोह में तृणमूल कांग्रेस जाएगी या नहीं, इसके जवाब में भी सीएम mamata banerjee ने कल कहा कि ना निमंत्रण मिला है और ना ही शपथ ग्रहण में हम जाएंगे। टीएमसी प्रमुख ने कहा कि तृणमूल कांग्रेस शपथ ग्रहण समारोह में शामिल नहीं होगी, हमें शपथ ग्रहण समारोह में कोई न्योता नहीं मिला है। आगे उन्होंने कहा कि देश को एक बदलाव की जरूरत है, हम राजनीतिक स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं। जैसा जनादेश आया है उसके बाद narendra modi को प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि आज INDIA गठबंधन ने सरकार बनाने का दावा नहीं किया है तो इसका ये मतलब नहीं कि हम आगे ऐसा नहीं करेंगे। mamata banerjee ने सीएए को लेकर भी बीजेपी पर निशाना साधा और कहा कि सीएए को रद्द करना ही होगा, हम संसद में ये मांग उठाएंगे। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि मैं माफी चाहती हूं, लेकिन गैर संवैधानिक गैर कानूनी पार्टी को सरकार बनाने के लिए शुभकामनाएं नहीं दूंगी। और जो भी सांसद हैं उनसे तो मैं ये कह ही रही हूं कि आप अपने पार्टी को मजबूत बनाए रखें, हम बीजेपी के राह पर तो नहीं चलने वाले, किसी भी पार्टी को नहीं तोड़ेंगे। INDIA गठबंधन को लेकर उन्होंने कहा कि हमने अभी कोई दावा नहीं किया सरकार बनाने के लिए, लेकिन भविष्य में ऐसी तस्वीर बन सकती है। केंद्र को सभी राज्यों का बकाया चुकाना होगा, सीएए को रद्द किया जाना चाहिए, हम ये मांगे संसद में जरूर उठाएंगे। तृणमूल ने बंगाल में अपना वर्चस्व कायम रखते हुए 42 में से उनतालीस सीटें जीती। राज्य में मुख्य विपक्षी दल भाजपा की सीट संख्या घटकर 12 हो गई, जबकि कांग्रेस को एक सीट पर जीत मिली। टीएमसी ने बंगाल बीजेपी के बड़े नेताओं को हराया और कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी को भी टीएमसी उम्मीदवार पूर्व क्रिकेटर यूसुफ पठान ने हराया। mamata banerjee ने अब जो मजबूती से अपना स्टैंड ले लिया है, अब देखना है किस तरीके से जो वो दावा कर रही हैं कि INDIA गठबंधन की सरकार बनेगी, उस पर आगे क्या तस्वीर उभर कर सामने आती है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।